गुड मॉर्निंग बच्चों। हम त्रिभुज त्रिभुज के अंग, ठीक है, त्रिभुजों का वर्गीकरण भुजाओं के आधार पर, कोणों के आधार पर हम पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे त्रिभुज की मध्यिका किसे कहते हैं। त्रिभुज के शीर्ष को सम्मुख भुजा के मध्य बिंदु से मिलाने वाले रेखाखंड को त्रिभुज की मध्यिका कहते हैं। जैसे इस आकृति में ये आपके पास त्रिभुज एबीसी है, ये शीर्ष है, ठीक है। अब इस सम्मुख भुजा कौन सी होगी? ये होगी इसके सामने वाली, सम्मुख में सामने वाली। तो इस शीर्ष के सम्मुख भुजा कौन सी? ये वाली है। अगर मैं आपको बोलूं इस शीर्ष के सम्मुख भुजा कौन सी है, तो आपके पास भुजा ए सी आएगी। अगर मैं पूछूं शीर्ष सी के सम्मुख भुजा कौन सी है, तो आपके पास कौन सी आएगी? ए बी, उसके सामने वाली, ठीक है ना। तो मैंने क्या लिखा? त्रिभुज के शीर्ष को, तो त्रिभुज के शीर्ष को सम्मुख भुजा, सम्मुख भुजा बी सी होगी, इसके मध्य बिंदु से मिलाने वाले रेखाखंड, तो रेखाखंड क्या हो गए? ए डी। इसको हम क्या कहेंगे? त्रिभुज की मध्यिका कहते हैं। अब आपके पास देखिए, आपने बी सी, जैसे मैंने यहाँ पे चार सेंटीमीटर ले रखा है, ये मैं दिखाती हूँ आपको। बी सी मैंने आप क्या ले रखा है, ये चार सेंटीमीटर ले रखा है, ठीक है। और ये दो सेंटीमीटर में मैंने क्या कर लिया, यहाँ पे निशान लगा दिया है, ठीक। तो ए से मैंने क्या कर दिया है, डी को क्या कर दिया, मिला दिया है। और जैसे आप छः लोगे नीचे, तो आपने तीन सेंटीमीटर पर ये निशान लगाना है। क्लियर हो गया? तो ये भुजाएं छोटी बड़ी कैसे भी ले सकते हो। क्लियर हो गया? तो उस शीर्ष को क्या करना है, मध्य बिंदु से क्या करना है, आपने मिला देना है। तो यहाँ पे आएगा, यहाँ पे क्या लिखोगे, आकृति में, ठीक है, ए डी त्रिभुज ए बी सी की मध्यिका है, त्रिभुज ए बी सी की मध्यिका है, ठीक है। इंग्लिश में मीडियन बोलते हैं, हिंदी में मध्यिका बोलते हैं, ठीक है। अब आपके पास क्वेश्चन है, एक त्रिभुज की कितनी मध्यिकाएं हो सकती हैं, कितनी हो सकती हैं, कितने शीर्ष हैं, एक दो तीन। यहाँ से यहाँ पे डालेंगे, यहाँ से यहाँ पे इसके सम्मुख भुजा पे इसके मध्य बिंदु से मिलाएंगे, यहाँ से आप क्या कह सकते हैं, इस शीर्ष से इस सम्मुख भुजा के मध्य बिंदु। तो कितने शीर्ष हैं, एक दो तीन, तो कितनी मध्यिकाएं हम कह सकते हैं, तीन। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, तीन मध्यिकाएं। इसका आंसर क्या लिखेंगे, तीन मध्यिकाएं। अब इसने क्या है, दूसरा क्वेश्चन है, क्या मध्यिका पूर्णतः त्रिभुज के अंदर स्थित है? जो मध्यिका है त्रिभुज के अंदर है, आपको कहाँ दिखाई दे रही है ये मध्यिका, ये त्रिभुज के अंदर ही है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, हाँ। उत्तर आ जाएगा इसका हाँ। आगे अपने आप लिखोगे, मध्यिका पूर्णतः त्रिभुज के अंदर स्थित होती है, ठीक है, हाँ, कोमा डाल के मध्यिका पूर्णतः त्रिभुज के अंदर स्थित होती है, ये आप अपने आप लिखेंगे ये लाइन। क्लियर हो गया? Thank you.